इस जरह तस्वीर को देखिए साथियो आप बिहार के मुख्यमंत्री नितीश कुमार के साथ भारतिय जन्ता पाटी के नेता और उनके डेपटी चीप मिनिस्टर समराठ चौधरी जो हैं वो काफी मुस्कुरा रहे हैं ना जाने इस दोर में कौन सा गम छुपा रहे हैं जरह आप याद कीजिए का साथियो कुछ ही मैंने पहली की बात है जब समराठ चौधरी ने डंके की चोट पर बोला था क्या बोला था कि मैं जो ये पगरी मैंने जो लगाई हुई है ये निती पांदना परेगा बिहार के लोग देख रहे हैं कि किस परकार की राजनेति की आपसर वादिता के तमाम हदे ना केवन नितीज कुमार पार कर रहे हैं बलकि भारते जिंता पार्टी बीजेपी भी इस दौर में पार कर रही है आप याद कीजिए समराठ चौधरी ने दरसल कहा क्या था जर देखिए इनको बताएए ने समराठ जी आज इस पगरी को आप क्या के जेगा इस पगरी को तो आपको और कसके बांदना परेगा किबल यहीं हैं नितीज कुमार के किनकिन सब्दों से भारते जंता पार्टी ने नावाजा था इन जरत चेहरों को देखिए परधान मंतरी नेंद्र मोडी असमिर्ती राने खुद समराठ चौधरी लगातार नेतीज कुमार के बारे मेन आजाने क्या-क्या भोलते थे याद होगा आपको बिधान सभाग के भीतर बिधान सभाग के भीतर नितिश कुमार ने की बिवादित बियान दिया था और वो बयान जो था वो काफी वियुपाद आस्पद हो गया जो उनके कहने का जो तरीका था जो लहजा था बहुत ही अजीव हो गरीब सुनाई दे रहा था कुछ लोग को वह असलील भी दिख रहा था हलाकि जो संदेश था उसके जरीए वो यहीं कहने की प्रियास कर रहे थे कि जब से राज्य की महिलाएं सिक्षित हुई है तब से reproductive health के बारे में वो और ज़्यादा जागरूफ हुई है लेकिन नितिश कुमार का तरीका जो था वो बहुत असलील सा था और बहतर सब्दों का चैन कर सकते थे लेकिन उनके इस भासन के उपर अब जरा गौर कीजिए प्रधान मंत्रीजी से ले करके समरार चौदरी से लेक quiere कर समिंट्र 2017 लेकर लोगों किया कुछ नहीं कहाता नितिश कुमार को सबसे पहले देखते हैं नितिश कुमार में का तरली की नितिव ने यहरी दिखिए उट ऊट करते हैं जी हाँ सुनके आपको यह ब्यान बहुत बाहिया तो लगता होगा और ध्यान दीजेगा चुनाबी सभा के भीतर परदान मुंतिर नेंद्र मोदी ने में इसका जिक्र तक किया था सामने महिलाएं बैठी हो थी और काता इंडिया गटवंदन की एक ऐसे निता ने महिलाओं का अपमान किया और फिर वो महिला सारे सम्मान की बात करने लगी वैसे तो भारते जिंदा पार्टी के बहुत लंबा चौरा इतिहास है बलतका सेंगर हो स्वामी चेज़वा नेंद हो उनके खिलापू पार्टी की नर्मी संपुरा देश जानता है लेकिन आपको एक और सुनाना चाहते हैं प्रधान मंतरी ने क्या बात बोला था लेकिन एक बात और यहीं पर कि क्या परधान मंतरी जी ने जो बात कहा यह राजनिती का अफसरवादिता है यह फिर नहीं है सिर्फ इसलिए कि आपको जन्ता देल उनाइटेड जेडियू के साथ सत्ता में लोटना है तो आप अपने सौधिमान के साथ इतना बोला समझोता कर लेंगे असमिर्ती रानी आखीर कारदारी थी महिला सम्मान के उपर जी हाँ वैसे चुप रहती है जब रामरहिम की बात आजाए बिजभोजल सरसिंग की बात आजाए कुल्दिप सिंगर की बात आजाए स्वामी चिन्वानेन की बात आजाए लेकिन यहाँ पर वह पोली देखी ज आज उसी नितिश कुमार को गले लगा लिया गया है भारतियंदा पार्टी की योड़ से लेकिन क्या इसके उपर कोई किसी को हैरत होना चाहिए क्या इसको अचरज में परने वाली कोई बात है बिलकुल भी नहीं है आजाद भारत के इतिहास में राजनितिक अवसरवादिता को नए आयाम भी है भारतिय जनता पार्टी के परेबरे नेता ने मुद्दा के वल बिहार के नितिश कुमार का नहीं है पुरे देश के सामने कारवाई किया था जिनको लगाता डराया धंकाया गया लेकिन जैसे उन्होंने पाला पल्टा या पाला बदला सारे केस बंद हो गया है कुछ नाम आपको तो ऐसे भी पता होगा और सुवेंदू अधिकारी बताते हैं हेमंत विश्वत सर्मा जी हां अजित बवार महारास् सारे जो नाम हैं जिनको उपर अब भ्यान देजिए नरायन राने सहब इन सब के उपर भ्रस्ट अचार के गंभीर आरोग थे लेकिन फिर इनको समझ जब हो जल्दी आगया कि अगर अब जान अपनी बचानी है तो उस वासिंग मसीन में जाकर के बैठना परेगा जिसको ध दाग धुन जाएंगे बैठने से ही धुन जाएंगे और भाजपा के सब्द कोस में धाग अच्छे हैं खास कर तब बीजेपी के पाले में लोग बैठे हों बहुत बड़ा सवाल कि क्या भारते जंता पार्टी भारती राजनिती में अब अवसर वादिता सब धुन रहे है क्या भारते जंता पार्टी नए आयाम कायम कर रहा है सिधी सिधी बात है अजाद भारत के पुरेतियास में आयाराम गयाराम के परंपरा भी है कल इसे मलिकारजुन खरगे ने बोला भी आयाराम और गयाराम भारते जंता पार्टी जो नेतिकता की बात करती है पार्टी भी difference की बात करती है आज पूरी तरह से एक्सपोज है क्योंकि दिखाई पड़ता है कि जिस नितिश्कमार को लगातार ताने दिये थे गालियां दी थी नजाने क्या क्या कहा था महिला बिरोधी तक कहा था आज उएक बार फिर से मुख्यमंत्री बन कहें गठवंदन में भारतिय राजनिती का सबसे निउन्तम सबसे नीच लास्तर है सबसे नीचे कास्तर ऐसा बड़ता ही लोगों जीत के लिए जरूरी है कि किसी के साथ हाथ बिला लिया जाए विचारधार नाम की कोई चीज नहीं है लेकिन मैं बार बार आपसे एक बात कहता हूँ कि भारते जिनता प अफन नहीं है गहरा राज तब ही वो आवाज उठा सकता है भरते दिनता पार्टी के खिलाब और वही राजनेता अभी भी ठैरे हुए अब भविश में किसका कौन सा राज बाहर निकल जाए किसके दरवाजे कौन पहुंच जाए लेकिन सभाविक बात है कोई तभी ताकतव हो सकता है और भीर कर लड़ सकता है उसे बता होगा कि बदनाम तो किया जा सकता है लेकिन आखिरकार जब तक तक्थेव की बात आएगी जब मामला अकूर्ट में जाएगा अदालत पहुंचेगी जब सहाब के पास लोग होंगे तो सुबूत नहीं होंगे लेकिन परचार ह हो जाते होंगा प्रसार होगा और कि ऑंपनिस्मेंट जो परकिरिया है जिसमें आपको अरुप लगा Tenemos अटा है प्रसार होता है वहीं सजरा बन जाता है आपके लिए और यहां पर सवाल केवल राजनेताओं भरकthing के सामने ढेरो ऐसे मितलिए जो सवाल उठाता है सत्ता से उन्हें भी तो कई तरह के कारवाई हुई है बहुत सारे लोगों पर कारवाई हुई है यह पुरा देश को पता है और इस दौर में बड़ एक मेडिया के बड़े सा खेमा सत्ता के लिए ही काम करती है और ऐसा कि बल मेरा कहना नहीं है पुरा देश इस जिस के लिए जानता है कुछ ऐसे भी लोग हैं जिसको बहुत बहुत मोटे मोटे वसूली करते हुए बहुत सारे पत्रकार बरे बरे टीवी चैनल के और जिल तक गए हैं लेकिन ऐसे से लोग जब सवाल उठाते हैं तो जाहिड सी बात है दुबारा उनको जिल थोड़ी जाना है तो क्यों सवाल उठाएंगे सवाल के सामने तो मेडिया की बहुत बड़ी खेमा आज के दोर में जो नतमस्तक है उनको पता है कि जिस दिन जो है वो सत्ता से सवाल अगर करना सुरू करेंगे उसी दिन उनका टिकट कर जाएगा सवान बहुत बड़ी जो कंपनी है जो एड़र्टीजमेंट करने की बात है बहुत सारे दवाब उनके उपर आ जाएगा उस चैनल के उपर उस पद्रकार के उपर आपके सामने सत्ता से सवाल करने का उठाने हर किसी कोई नहीं कर सकता है यह ताकत हर किसी के पास अभी नहीं है यही कारण है कि पत्कार मत्तक हो जाता है सत्ता के सामने और कई ही राजनेता जो है विचार धारा के साथ समझोता करके भरते जन्ता पार्टी के साथ जाकर के मिल जाते हैं लेकिन एक बहुत बड़ी बात कि खुद भरते जन्ता पार्टी क्या भरते जन्ता पार्टी को ऐसा नहीं पता है कि आज के दोर में आप सत्ता में जाईए आज के दौर में आपके हाथ, आपके हाथ में पूरी ताकत है, एजनसी है, पैसा है, परचारतंत्र है, पुरा प्लिस परसासन है लेकिन हमेशा नहीं रहेगा और एक प्यास में इस राजनितिक दल के पार्टी के तौर पर कोई याद किया जाएगा, वो राजनितिक दल, वो सवालों से बचता रहा है, आलोचनाओं से डरते गहते हैं, और यही कारण है कि इंकम टेक्स, एडी, सीवी आई, एंटी टेरर सेल के इस्तेमाल कर भी आ जाता है, सब के खिलाब, एक्टिविस्ट के खिलाब, राजनिताओं के खिलाब, क्योंकि जो परचार जो लोगों प राजनिती का इदम निचला अस्तर है, इस अंकट का दौर है, जहां पर राजनिती का कोई माइने मतलब ही रहे गया, पर धान मंत्री जी मंच पर खरे हो करके बहुत वड़ी वड़ी बैक बोल देते हैं, सच्चाई कुछ और हो जाती है, भ्यान दीजिएगा अमित साह का क प्यान था, क्या हम नितिज कुमार के साथ जाएंगे हैं नितिज कुमार को कभी आने ही नहीं देंगे, देखिए, अब क्या हुआ, अब सच्चाई है पुरा देश के सामने, हर किसी के सामने तस्विर साफ है पूरा, कि आखिर ये लोग हर किसम का समझाता करने के लिए तयार है, सत्ता में बरकरार रहने के लिए, सत्ता के बल बरकरार रखने के लिए, जै जै भारत!